नमस्ते, Overview में आपका स्वागत है। तीन विषय, स्त्री की रक्षा करना या शरण देना हम भूल गए हैं। दूसरा, बजरंग बली कृपा क्या पार्टी का नाम देखकर करेंगे? और तीसरा, बिलावल भुट्टो का विरोध क्यों करना चाहिए? लेकिन इन सब पे चर्चा करने से पहले आपसे आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप ले लें। चैनल की मेंबरशिप का मतलब कि हर महीने एक छोटी रकम आप के खाते से हमारे खाते में आएगी और अगर आप हर महीने का कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो वन टाइम, एक मुश्त एक बार में भी आप मेरे, हमारी आर्थिक सहायता कर सकते हैं। आपके इस आर्थिक सहयोग से हमें चैनल चलाने में आसानी रहती है। अब सबसे पहली बात, स्त्री की रक्षा करना या शरण देना हम भूल गए हैं। आज एक टेलीग्राफ ने एक स्टोरी की है और टेलीग्राफ ने वो स्टोरी की है जिसमें the New Yorker Time, the New Yorker एक मैगजीन है जो अमेरिका से छपती है, उसने लिखा है, उस, उस स्टोरी का हवाला देके टेलीग्राफ ने हेडलाइन लगाई है, princess blot on Modi government refuses to fade. और उन्होंने बताया है कि किस तरह से एक दुबई के जो शासक थे उनकी चार महिला रिश्तेदारों की बात की है, इत्यादि इत्यादि। मैं और फिर उसमें दुबई के जो समय के शासक थे उनकी लड़की कैसे उनकी यातना से, उनकी परेशानी से वहाँ से निकली थी। मैं उस पर चर्चा करने से पहले मैं थोड़ा आपको ये यूएई और दुबई को समझा दूँ। यूएई नाम है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और इसको इलेक्टिव मोनार्की कहते हैं। यहाँ पे ये फेडरेशन ऑफ सात एमिरेट्स हैं, सात, हम लोग प्रदेश समझ लीजिए, समझ लें, सात एमिरेट्स हैं। अबू धाबी जो सबसे बड़ा एमिरेट है वही इसकी कैपिटल भी है और टोटल एरिया का करीब 86.7%, यूएई की टोटल एरिया का 86.7% अबू धाबी की एरिया है। अजमान है, दुबई है, फुजैरा है, रास अल खैमा है, शारजा है और उमा उम अल क्वैन है। ये सात मिलके यूएई बनते हैं। अब इसमें एक चीज़ और समझ लीजिए, एरिया तो अबू धाबी की 86.7% है टोटल की, लेकिन वहाँ जो टोटल पॉपुलेशन है उसका 29% वहाँ रहते हैं, 43% लोग दुबई में रहते हैं यूएई की टोटल पॉपुलेशन का, और 25% लोग शारजा में रहते हैं। ये मैंने आपको इसलिए दे दिया कि एक आपको एक जनरल आइडिया यहाँ का रहा है कि ये क्या है। आ, एक और इंटरेस्टिंग वो है जो जरा समझ लीजिए 2020 में यूएई की मोटे तौर पे पॉपुलेशन रफली 9.9 मिलियन थी। 9.9 जब कह रहे हैं तो करीब करीब निन्यानवे लाख थी, एक करोड़ भी नहीं थी 2020 में, जिसमें से करीब 8 मिलियन एक्सपेट्रिएट्स थे, मतलब बाहर से लोग आए के थे, ओरिजिनल वहां के रहने वाले नहीं थे। जो एमिराती जिनको बोलते हैं, जो लोकल थे, वो करीब 11.6 परसेंट हैं। यूएई की कुल आबादी का 38.2 परसेंट इंडियन है, 9.5 परसेंट बांग्लादेशी हैं, 9.4 परसेंट पाकिस्तानी है, मतलब वहाँ के लोकल लोगों से ज़्यादा हिंदुस्तानी है वहाँ। ये मैंने आपको इसलिए बताया। अच्छा, एक वहाँ आजकल पॉपुलर बहुत है यूएई इसलिए कि वहाँ कोई इनकम टैक्स नहीं होता है। कॉर्पोरेट टैक्स अभी लगना शुरू हुआ है कुछ और, इनकम टैक्स नहीं है वहाँ। अब एक और चीज़ समझ लीजिए कि कहने को वहाँ एक इलेक्शन का प्रोसेस होता है जिसमें प्रेसिडेंट हो, लेकिन प्रैक्टिस में जो एक्चुअल होता है वो ये है कि जो शेख ऑफ अबू धाबी है वो उसके प्रेसिडेंट होते हैं, और जो रूलर कह लीजिए, शेख कह लीजिए ऑफ दुबई है, वो उसके वाइस प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर होते हैं यूएई के। वर्तमान में शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान, ये जो शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान साहब हैं, ये यूएई के प्रेसिडेंट हैं और अबू धाबी के शासक हैं। शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम, ये जो मकतूम साहब हैं ये दुबई के शेख हैं और वाइस प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर हैं। आ, मोटे तौर पे दुबई जो नहयान मतलब खानदान चलाता है और मक, मकतूम साहब का शासन दुबई में चलता है। ये बा, ये बात मैं कह के जो अब मूल बात है वो जरा मैं उस पर आ जाऊं। एक स्टोरी the New Yorker New Yorker कर रहा है, वो स्टोरी पहली मई की डेट है, आठ मई को छपेगी। उस स्टोरी की हेडिंग है the fugitive princess of Dubai. ये डिटेल में टेलीग्राफ में आप गूगल करना चाहें तो वहां से भी पढ़ सकते हैं, the fugitive princess of Dubai. Story ये है कि शेख लतीफ़ा, जो शेख मोहम्मद मकतूम साहब दुबई वाले की लड़की थी, उन्होंने दुबई में दुबई से फरवरी 2018 में तंग आके, चूंकि उनकी प्रताड़ना उनके हिसाब से होती थी, उनके घर में व्यवहार ठीक नहीं होता था, इसलिए वो वहाँ से घर से भाग गई थी। शेख लतीफ़ा मतलब एडल्ट हैं। पहले वो अपना उसमें पूरी स्टोरी है कि कैसे उन्होंने रेस्टोरेंट में जाके अपना फ़ोन डस्टबिन में डाल दिया जिससे वो ट्रेस ना हो पाए। फिर वो ओमान एक गाड़ी के डिक्की में बैठ के कैसे पहुंचे और ओमान से फिर उन्होंने एक छोटा याट लिया, जिसको हम लोग छोटी शिप कह लीजिए, शिप लेके उन्होंने समुद्र के रास्ते, जो बहुत ही छोटी शिप थी उसमें मतलब खतरा था, इंडिया या श्रीलंका में आके आने की कोशिश की और उन, उनका ध्येय ये था कि यहाँ पे आके वो यहाँ पे शरण लेंगे। अब शेख मखदूम, जो मखतूम साहब हैं, मोहम्मद मखतूम साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब, उन्होंने हमारे prime minister narendra modi साहब से बातचीत की, ये पूरा उस स्टोरी में है, और ये तय किया, चूंकि इसमें अब इसमें फ़ायदा क्या होगा ये देखा गया, आपदा में अवसर, तो हमारे यहाँ से ये हुआ कि जो दुबई बेस्ड एक आर्म डीलर है क्रिस्टीन माइकल, जो अगर आपको याद हो वो जो चॉपर डील हुई थी हेलीकॉप्टर वाली, उसका जो मुख्य आरोपी, मतलब उसका एक आरोपी है, वो दुबई में ही रहता था। उसमें ये कहा गया कि आप उसको हमें दे दीजिए और हम आपकी लड़की को आपको दे देंगे। इसके बदले शेख लतीफ़ को वापस करने का तय हुआ। फिर इसी न्यूयॉर्क की स्टोरी के अनुसार भारत सरकार ने बोट, हेलीकॉप्टर, कमांडो के द्वारा उस शिप पे धावा बोला। उस शिप का नाम नॉस्ट्रोम, नॉस्ट्रोमो था। उस पे धावा बोल के लतीफ़ा जी को कैप्चर किया और फिर ये वापस दुबई भेज दिए गए। बाद में दुबई गवर्नमेंट ने जब पूरे दुनिया में बहुत हो हल्ला मचा, उन्होंने ये कहा कि ये भागी नहीं थी, इनको किडनैप करके ले जाया जा रहा था। आ, उसमें पूरी स्टोरी आप पढ़ेंगे तो बहुत डिटेल में है कि भाई अगर किडनैप करके ले, ले जाया जा रहा था तो उनको खुश होना चाहिए था, इनको बेहोश करके, और ये बेहोश नहीं हो रही थी, कैसे इनको दो तीन बार बेहोश कर, बेहोशी की दवा दी गई और फिर ये बेहोश हो गई। दूसरा ये कि अगर ऐसी बात थी तो मीडिया के सामने इनको, भाई हम लोग को India में मीडिया के सामने लाए होते, हमारी भी वाहवाही होती, उनकी भी वाहवाही होती, और हिंदुस्तान ने कितना अच्छा काम किया कि एक किडनैप वाले को बचाया। जो ये स्टोरी कर रहे हैं उनके अनुसार लतीफ़ा को रेगिस्तान में स्थित जो उनकी जेल है अल अवीर, उसमें कैद करके रखा गया। अब इसके बाद का इंटर वो है, जरा समझ लीजिए, मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा, अब आपको अपने हिसाब से अपने निर्णय लेने हैं। मोदी जी 2019 में मोदी जी को Order of Zayed मिला। Order of Zayed जो है वो यूएई का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ये जायद जो थे उनको कहा जाता है द फाउंडर ऑफ यूएई, बड़े विजनरी थे और उन्होंने यूएई को जिस जो तेल और उसका था, लेकिन उन्होंने दुबई मतलब पूरे यूएई का, माफ़ कीजिएगा, पूरे यूएई का उन्होंने नक्शा बदल दिया था, बदल दिया है। अब इसने तो 2019 में मोदी जी को Order of Zayed दे दिया गया। और एक और जानकारी आपके लिए, क्योंकि कौन सी चीज़ कहाँ हो रही है ये आपको जानना ज़रूरी है। अभी जब अडानी जी का एफपीओ आया था और उनको दिक्कत हो रही थी उसको सब्सक्राइब करने में, तो एक इंटरनेशनल होल्डिंग कंपनी नाम की एक कंपनी थी जिसने 400 मिलियन डॉलर उसमें वो किया था, वो भी उसी यूएई बेस्ड है और उसी ने इसमें अडानी जी की मदद करने की बात कही थी। अब एक दो प्रश्न हैं जिसका आंसर आपको और हमको मिलके देना है।
क्या ये ह्यूमन राइट्स के अनुसार, मानवाधिकार के अनुसार ये जो अदला बदली व्यापार का हुआ कि उनको ले लिया गया और इस लड़की जो जो प्रताड़ित हो रही थी उसको दे दिया गया, क्या महिला अधिकार के अनुसार, ह्यूमन राइट्स के अनुसार क्या ये उचित था? और थोड़ी देर के लिए आप केवल इसको एक एक मॉडल से देख लीजिए जहां पे केवल व्यापार और व्यापार है, इसके अलावा कुछ समझ में नहीं आता है। तो जब लेना ही था तो दाऊद के साथ क्यों नहीं इसका एक्सचेंज किया? ये क्रिस्टोफर माइकल लाइकल का आपने क्या किया, जो जो केस आज तक आप उसको भी क्लोज नहीं कर पाए हैं। एक चीज मैं और कहूंगा, इसका कोई इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, लेकिन याद दिला दूंगा कि नेहरू ने दलाई लामा साहब को, जो तिब्बत के राजा भी थे, धर्मगुरु भी थे, को जब शरण दी थी तो चीन से एक तरह से उनका, चीन बहुत गुस्सा हुआ था। और मैं मैं ये बात मैं बात सिर्फ इसलिए कह रहा हूं कि इसको कंपेयर कर लीजिए शेख लतीफ़ा को पकड़ के एक्सचेंज करना और इसी देश के एक प्रधानमंत्री ने दलाई लामा को एट द कॉस्ट ऑफ कि हमारा ख़राब भी होगा और चीन से हमारे रिश्ते ख़राब भी हुए उसकी वजह से हमने एक शरण में आए हुए व्यक्ति को अपनी शरण दी थी। हमारा ट्रेडिशनल किसके करीब है ये अब आपको देखना होगा। अब मैं तीसरी बात कर रहा हूं, बजरंग बली की कृपा क्या पार्टी का नाम देकर करेंगे? मतलब वो अब ऐसा हो गया है कि बजरंग बली का मतलब वो केवल बीजेपी का आपने अगर नाम ले लिया तो जैसे ईडी ईडी वाले दोनों बजरंग बली केवल वहीं आ जाएंगे जहां बीजेपी का अगर आप कुछ झंडा लगाए होंगे या कुछ वो पहने होंगे, पटका पहने होंगे या बिल्ला लगाए होंगे तब। मामला यह है कि बजरंग दल और पीएफआई पर बैन की बात कांग्रेस ने की है। तो उसने कहा है कि ये दोनों अगर हम लोग सत्ता में आए तो ये दोनों ऑर्गेनाइजेशंस को हम लोग बैन करेंगे। एक मुसलमानों की है, एक बजरंग दल है, आप सब जानते हैं। अब इसको बजरंग बली से जोड़ा जा रहा है। मतलब एक किसी ने कहा कि अगर किसी का बजरंगी टी स्टॉल, एक कल परसों मैं देख रहा था, बजरंगी टी स्टॉल, बजरंगी भोजनालय, बजरंगी मिष्ठान भंडार अगर है और अगर वो मिलावट करते हुए पकड़ा जाए तो उसको आप कहिएगा नहीं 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 इसका नाम बजरंगी है तो इसको आप पकड़ नहीं सकते हैं। तो बजरंग दल रख लेने से आप बजरंग बली के रिप्रेजेंटेटिव हो गए, ये तो इस पे क्या बोले आ, क्योंकि दिक्कत क्या है, ये जो लोग वोट के चक्कर में हनुमान जिनका जिनको देख के मन से सारे लोग भाग जाते हैं, आपको शांति मिलती है, उनको एंग्री हनुमान बना दिया गया है। गाड़ी के पीछे आप देखते हैं ना, एंग्री हनुमान। हनुमान एंग्री कभी नहीं थे। जो जो राम जिनका जय सिया राम कहने से मन में शांति, मन का क्रोध, मन की आवेग ये होता है। मुझे बिल्कुल ठीक से याद है कि घर में कहा जाता था पहले बचपन में कि अगर रात में नींद नहीं आ रही है तो राम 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 का जाप करो, नींद आ जाएगी। उसको आपने कर दिया है जय श्री राम। मतलब अगर कोई सोता हुआ आदमी के ऊपर आके कोई चिल्लाए जय श्री राम तो सोता हुआ आदमी खड़ा हो जाएगा, भैया ये कोई मारने पीटने आया है क्या, ये क्या हुआ है? वो युद्ध घोष कर दिया है। ऐसे लोगों की बात कर रहे हैं। बजरंग दल का मैं ज्यादा इतिहास नहीं बता रहा हूं, सिर्फ आपको याद दिला दे रहा हूं, लंबा इतिहास है। बाबू बजरंगी, बजरंग दल का आदमी, उसके बहुत से वो, आप गूगल कर लीजिए वो किस तरह से ओपनली कह रहा है कि मुझे जब मैं मार के आता हूं लोगों को तो मुझे महाराणा प्रताप की फीलिंग होती है। आप खुद ढूंढिए किस तरह से वो कह रहा है कि जो उस समय का शीर्ष नेतृत्व और अभी का बीजेपी का नेतृत्व है वो कैसे उनसे बजरंग बाबू बजरंगी से कह रहा है कि तुम धैर्य रखो, सब मैं फिट करता हूं, मैं सेटल करता हूं। ये वो है। जनवरी 2023 में चिकमंगलूर में एक, एक माइनर लड़की की हत्या जो की है उसमें बजरंग दल का एक्टिविस्ट है, अभी बंद हुआ है। बहुत लंब, लंबी फेहरिस्त है, मैं ज्यादा पे नहीं जा रहा हूं। एक और याद दिला दूं, याद इसलिए दिला दूं कि इस तरह के लोगों से चुनावी फायदा लिया जाता है। आपको मालूम है कि राम रहीम जो रेप का में दोषी हैं और मर्डर में दोषी हैं, उनको जेल से चुनाव के समय निकाल के परोल पे निकाला जाता है और चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश हर बार की जा रही है और होते हैं वो प्रभावित। उसी तरह से एक पुराने साथी हैं आसाराम बापू। आसाराम बापू रेप और वो सबकी सजा भुगत रहे हैं। बीजेपी की जो टॉप लीडरशिप है सबके साथ उनके, ऐसा नहीं कि एक कहीं फोटो खींच गई हो, नाचते गाते बात करते पैर छूते नृत्य करते, ये सब फोटोएं हैं आसाराम के साथ। उस आसाराम को के, के फेवर में, समर्थन में अगस्त 2013 में इसी बजरंग दल ने धरना दिया था, यही बजरंग दल था। फिर एक छोटी सी क्लिप आपको दिखा दूंगा, बहुत छोटी सी है, आप डिटेल आप खुद कर लेंगे। जफर सरेशवाला हैं, मोदी जी के साथ बहुत दिखते हैं, गुजरात के बिजनेसमैन हैं। रजत शर्मा साहब के शो में वो बजरंग दल के बारे में और विश्व हिंदू परिषद के बारे में क्या कह रहे हैं, वो जो कि पूरी तरह से 101% मोदी जी के स्पोक्स पर्सन के तौर पे, स्पोक्स पर्सन तो नहीं बोलेंगे पर उनकी बातों को उनको सपोर्ट करते हुए दिखाई देते हैं, उनका सुन लीजिए।
क्या वाकई में अब गुजरात में प्रवीण तोगड़िया और बजरंग दल के लोग कुछ नहीं कर सकते?
जी देखिए, जिन लोगों को गुजरात का अगर अंदाज़ा हो आप तो सिर्फ दंगों की बात करते हो, गुजरात में जो दहशत थी ना, यानी फसाद के बगैर ये बजरंग दल और वीएचपी की होती थी, यानी ऐसी होती थी। मैं नाइन्टीज का जमाना, जमाने की बात करता हूं जब गुजरात में कोई दंगा नहीं हुआ था। कांग्रेस, चाहे कांग्रेस की हुकूमत हो या किसी की भी हुकूमत हो, सड़कों पे चलती थी वीएचपी या बजरंग दल की। यानी उनकी दादागिरी का ये आलम था कि अहमदाबाद शहर में आप नॉन वेजिटेरियन रेस्टोरेंट नहीं खोल सकते थे। और तोगड़िया साहब की चलती थी पुलिस में, ये जो वंजारा वगैरह जो अंदर है ना, ये ब्लू आइड बॉय तोगड़िया के थे। और मुसलमान दहशत में था इनके उसमें। और बिल्कुल मैं मौलाना की बात को तायीद करूंगा कि अगर कोई मर्द मुजाहिद है जिसने इनको ठिकाने लगा दिया और इनको बिल्कुल ऐसा न्यूट्रलाइज कर दिया है कि जिसका कोई अंदाज ही नहीं।
और अंत में एक आदमी का नाम फिर से कहूँगा, सुबोध कुमार सिंह, जिन्हों को पुलिस के इंस्पेक्टर साहब बुलंदशहर में, उन्होंने अगर उस दिन उसको रोका नहीं होता तो कितना बड़ा दंगा हुआ होता, ये अंदाज नहीं है। सुबोध कुमार सिंह की हत्या के मुख्य आरोपी योगेश राज भी बजरंग दल से हैं। तो ये मैंने सिर्फ बजरंग दल की एक्टिविटी कहा है। बजरंग नाम रख लेने से कोई बजरंग बली का उसकी मतलब वो उसी की सारा बपौती हो जाए, ये तो नहीं है। बजरंग बली इन सबसे ऊपर हैं और बजरंग बली देखते हैं कि कौन अच्छा और कौन क्या कर रहा है, और बजरंग बली उसी हिसाब से अपना न्याय भी करते हैं। अब तीसरी और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है मेरे हिसाब से, वो बात है बिलावल भुट्टो का विरोध क्यों करना चाहिए। आज जब मैं ये कर रहा हूं तो मैं अपने इस वीडियो के साथ बिलावल गो बैक का एक पोस्टर लगा रहा हूं, और मुझे ऐसा लगता है कि हर भारतीय को उससे जो भी हो सके, वो ट्वीट कर सकता है, वो एक व्हाट्सएप मैसेज दे सकता है, वो Facebook पे कर सकता है, एक बार ज़रूर बिलावल भुट्टो गो बैक कहना चाहिए। अब उसको मैं कारण बताता हूं क्यों। सार्क की मीटिंग नहीं हो पा रही है और उसका मुख्य कारण यह है कि एक फॉरेन मिनिस्टर्स की एक मीटिंग जैसे न्यूयॉर्क में 2000 सितंबर 2021 में होनी थी। हम भारत को ऑब्जेक्शन था कि आप अफगानिस्तान के लोगों को कैसे ला रहे हैं, पाकिस्तान उनके साथ खड़ा था और इन सब अब पाकिस्तान लगातार ये आरोप लगाता रहा है कि भारत की वजह से सार्क की मीटिंग नहीं हो पा रही। एक बिलावल भुट्टो जो हैं वो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है एससीओ की मीटिंग में भाग लेने के लिए India आए हैं as foreign minister of Pakistan. अब उससे मैं आगे बढ़ूं उससे पहले, और क्यों इनका विरोध करना चाहिए उससे पहले एक चीज सिर्फ बता दूं कि ये शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन क्या है। ये चाइना के द्वारा के नेतृत्व में एक ऑर्गेनाइजेशन बनी है जिसमें सात आठ देश दस देश हैं जो पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, डिफेंस और इंटरनेशनल सिक्योरिटी में एक दूसरे की बात कहते हैं सहयोग करेंगे।
इसकी चर्चा 1996 में हुई थी, फॉर्मली ये 15 जून 2001 में बनी। भारत और पाकिस्तान को इन लोगों ने काफ़ी, हम लोग इनके पीछे लगे रहे कि हमें सदस्यता दो, तो 2017 में इंडिया पाकिस्तान को एक साथ इसकी सदस्यता दी गई, हम उसमें नहीं हैं। दूसरा, इसका हेडक्वार्टर बीजिंग में और ताशकंद में है। बीजिंग में मुख्य हेडक्वार्टर है। इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज चाइनीज़ और रशियन है, वो हमारी हिंदी नहीं है। अब हिंदी को भी इसकी लैंग्वेज क्यों नहीं है ये ज़रा देखना चाहिए। और एक तरफ आप, आप पाकिस्तान की क्रिकेट टीम नहीं आने दे रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान से कहा जा रहा है हमारे संबंध ठीक नहीं है। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो हिंदुस्तान में आके, आपके देश में आके इस बैठक में भाग, भाग ले रहा है। और क्यों विरोध करना चाहिए वो मैं आपको बता दूं। पहली चीज़ यह है कि गांव की बात कर लीजिए, शहर की बात कर लीजिए, स्कूल की बात कर लीजिए, कहीं की बात कर लीजिए, कुछ झगड़े आपस के होते हैं, कुछ विरोध आपस का होता है, कुछ हमारे और आपके, आपका कोई पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, मेरा कोई, वो आपस का है। लेकिन अगर बाहर वाला कुछ हमसे बोलेगा तो उसको तो उसके दांत भी खट्टे करने चाहिए और उसको मज़ा भी चखाना चाहिए। हमारा, मेरा या किसी का भी दो एक, एक राय नहीं हो सकती है जो आज मोदी जी कर रहे हैं या जिस ढंग से कर रहे हैं। हमारी उनसे, हमारी उनके मत में भिन्नता हो सकती है, लेकिन मुझे हरदम याद रहता है कि वो इस देश के हमारे प्रधानमंत्री हैं और हमारे इस प्रधानमंत्री के लिए बिलावल, आप सिर्फ गूगल कर लीजिएगा, मैं उसको, मैं खुद जानबूझ के वो लिंक नहीं दे रहा हूँ, बिलावल भुट्टो ने क्या-क्या इनको नहीं कहा है। उसामा बिन लादेन से इनकी तुलना की है, बुचर ऑफ गुजरात बोला है। वो अभी अभी कुछ दिन पहले अमेरिका में बैठ के कह रहा है कि अमेरिका आने से मना किया, अमेरिकन्स को ललकार रहा है बिलावल भुट्टो बैठ के कि तुमने यहाँ पे इनको आने से मना किया था। और फिर वो, मैं इस बात को तो खैर मुझे नहीं, लेकिन मेरा तो असली वो है, हालांकि आरएसएस को भी उसने बहुत कहा, उसने कहा आरएसएस का मतलब जो हिटलर की एसएस है ये वहाँ से वो है। उसने कहा कि ये भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे गांधी की फिलॉसफी को नहीं मानते हैं, गांधी के हत्यारों की फिलॉसफी को मानने वाले ये आरएसएस वाले लोग हैं, ये उसका। लेकिन आरएसएस की बात अलग है। उसने हमारे प्रधानमंत्री को के बारे में जो बातें कही हैं, मुझे ऐसा लगता है कि किसी भी भारतीय को, एनीवन को जितना उससे हो सके उसका विरोध भारत की धरती पे करना चाहिए, क्योंकि अगर वो हमारे प्रधानमंत्री को बुचर ऑफ गुजरात कह रहा है तो ये हमारी इंटरनल हो सकती है, हम उनसे कुछ भी झगड़ा कर सकते हैं, हमारी एकमत नहीं हो सकते, हमारी राय भिन्न हो सकती है, लेकिन वो इस देश के प्रधानमंत्री हैं और किसी को यह हक नहीं है कि हमारे प्रधानमंत्री के बारे में ऐसा कहे। Thank you so much.